नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सारे लोग? आशा करती हूँ जो जहाँ पर भी हो अपने अपने कर्तव्यों को सच्चाई के साथ और प्यार के साथ निभाने की जी तोड़ कोशिश किए जा रहे हो। और हम हमारे इस साधना में परमेश्वर की कृपा से, गुरु के आशीर्वाद से ज़रूर सफल रहेंगे, है ना? तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की कविता शिक्षक। नहीं, पहले बांग्ला में हम आपको इसके जो शीर्षक है बताएं, शिक्षक, लेखक श्री Tinkori Patra. तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की कविता शिक्षक। अर्धशत वर्ष पहले जब हम लोग स्कूल में थे तब घटा था एक छोटा सा घटना। आज कह रहा हूँ मैं छोटा सा ही उस कहानी में। उस दिन एकदम पहले बेंच में बैठा हुआ था बेस्ट बॉय, बीच वाले बेंच में मैं और पीछे कुछ और बच्चे। पीछे जो लोग बैठे थे वो लोग शुकतारा लेकर छीना झपटी कर रहे थे। उससे बहुत ज़्यादा शोर मच रहा था। यही शोर सुनकर एक झटके में हेड सर क्लास के अंदर आ गए और सामने उनको मिला बेस्ट बॉय, जो अपने ही काम में खुद ही बेसुध था। सर सामने आकर उसी को बहुत बड़ा सा एक धमक लगाकर डांट कर बोलने लगे गंभीर से स्वर में, चालाकी नहीं है बेस्ट बॉय, आज तुझे ही मैं ये कह रहा हूँ कि पूरे के पूरे पीरियड तुझे खड़ा रहना है, दोनों हाथों से दोनों कान को पकड़कर। यही तेरा है सजा। सजा सुनकर पूरा क्लास चुप। हम लोग भी डरने लग गए, सोच सोच में पड़ गए क्या होगा आज, क्या होगा आखिर में। क्लास खत्म हुई, छुट्टी के रिंग बजा, घर वापस आए। मन आज था उदास, साथ में ही डर और खूब सारे प्रश्न और विस्मय। दिन बीतते गए, महीने बीतते गए, ठीक जैसे पानी बहता जाता है नदी में।
बहने लगा समय। एक दिन कब जानी ख़त्म हो गया ये स्कूल का समय, ख़त्म हो गया। समय के हाथ पकड़कर नए यात्रा पथ में, नए दिशा में चलने के लिए ख़त्म हो गया स्कूल का समय। परीक्षा के अंतिम फल जानने के लिए उस दिन हम लोग सारे लोग आए थे स्कूल में। देखा कि बेस्ट बॉय सामने खड़ा है, हाथ में है रिजल्ट। सर उसके सर पे हाथ रखकर कहे, वो डांट भूल जाना और बहुत खूब खूब बड़े होना, और उस बड़े होने के लिए जितना आशीर्वाद चाहिए, जितना आशीष चाहिए, सब तेरे झोली में डाल दिया मैं। काम आएगा जब भी रुकेगा, दुखी होकर नहीं, खुश होकर उस झोले को खोलना, तुझे मिलेगा आशीर्वाद। आगे बढ़ना, बढ़ते ही जाना, हमेशा याद रखना, ठीक है। सर फिर बोले, याद रखना सारे, उस दिन जो लोग थे एकदम दुष्ट, बैक बेंच में बैठे, आज वो सारे अच्छे हैं उस सर के डांट से, है ना। और अपने आप के निरलस परिश्रम से, है कि नहीं। अब यहाँ पर मेरे सामने कोई दुष्ट नहीं है, सारे अच्छे हैं। तुम सारे इसी स्कूल के संपद हो, देश के आशु भविष्य हो, सबका शुभ हो, यही रहा मेरा आशीर्वाद सबके लिए। तुम सबको यही कहता हूँ, मंगल हो। तुम लोगों की परिधि बढ़े, फले फूले और इस देश के सीमाओं को लांघ कर बहुत बहुत दूर पे, बहुत दूर दूर दूर, लेकिन जितना भी दूर जाओ याद रखना ज़रूर, ये स्कूल, ये शिक्षा केंद्र जितना भी बाह्यिक रूप से छोटा हो, लेकिन फिर भी यही तुम्हारे चलने की, यही तुम्हारे चलने की रसद है, सफल होने का प्राण शक्ति है। समझना, जब भी कहीं पर अपने आप को तोलने की ज़रूरत हो, खुद को पूछना, खुद को याद दिलाना इसी स्कूल का, इसी सीख का। आज इतने दिनों के बाद जितने भी कश्मकश, जितना भी सवाल, जितना भी विस्मय, सब कुछ था, सब कुछ कहीं कैसे हिसाब सारे मिल जाता है और याद सिर्फ़ आता है सर की वो ही सहज बातें। याद नहीं है उस दिन रिज़ल्ट हाथ में लेकर सर को प्रणाम किए भी थे या नहीं लड़कों के भीड़ में, लेकिन आज ये आखिरी समय में जब अंत बहुत नज़दीक है, मनी मन कैसे जानी सर के दोनों पैर छूने का बहुत इच्छा हो रहा है। इसलिए आज अंतर के अंतर स्थल से एक गंभीर, एक गंभीर और एक सच्चा प्रणाम उनके उन दो पैरों में अंजलि के रूप में चढ़ा रहा हूँ। सच्ची में लगता है बहुत ही भाग्यबल से ऐसा एक शिक्षक मिला था मुझे अपने स्कूल के समय में। तो दोस्तों, आज की कविता के अनुवाद तो यहाँ पर ही, यहाँ तक ही था। आशा करती हूँ एक शिक्षक अपने शिक्षक के लिए और उनकी शिक्षा के लिए जो अपने मन से लिखे हैं, वही एक छोटी सी लड़की जो उस शिक्षक से ही सीख के आज शिक्षक बनने के राह में चल पड़ी है, वो सही मायने में उसका अनुवाद कर पाई। तो आज यहाँ तक ही क्या बोलूँ, ये बहुत एक हृदय के बहुत पास करीबी वाले हैं। शायद जो लोग शिक्षक और आ, इस पेशा में हो या आने जा रहे हो, शायद आप लोग सारे इसको भरपूर अनुधावन कर रहे हो, है ना। तो आज के लिए इतना ही। अच्छे से रहना, शुभ मस्तु।